स्वामी जी क्या आप समझा सकते हैं कि जीवन क्या है और हम गुस्से से कैसे बढ़ सकते हैं। अगर आप कोईमबतूर की सड़कों पर गाड़ी चला रहे हैं तो आपको सड़कों पर बीच में बेतर्तीब तरह से रखे डिवाइडर से बचना होता है। प्यकड़ों से और सड़क पार करते बच्चों से बचना होता है कई तरह की चीजों से। लेकिन जब आप कोईमबतूर की सड़क पर गाड़ी चलाते हैं तो क्या आपको चंदरमा से बचना होता है। मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्या आपको चंदरमा से बचना होता है। नहीं, क्योंकि चंदरमा सड़क पर नहीं है। है ना? तो इसी तरह अभी क्या आप गुस्सा हैं? नहीं? तो इससे बचने की क्या जरुरत है? उससे बचने की कोई जरुरत नहीं है। दरसल आपको लगता है कि गुस्सा एक हस्ती है। गुस्सा कोई हस्ती नहीं है। आप गुस्सा होते हैं। आप गुस्सा हो जाते हैं, गुस्सा कहीं बैठा हुआ नहीं है, और आप जाकर उससे टकरा जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता, आप गुस्सा होते हैं, जब आप गुस्सा होते हैं, यह आपके लिए अच्छा नुभव है, बुरा नुभव है, बुरा नुभव है, बुरा न हमें हमेशा से यह पता रहा है, लेकिन आज chemical test साफ तौर पर आपको दिखा रहे हैं, कि आप असल में अपने शरीर में जहर गोल रहे हैं, गुस्सा होकर आप अपने system में जहर पैदा कर रहे हैं. तो आप खुद को यह जहर क्यों देना चाहेंगे? यह जान बूच कर नहीं हो रहा है, आप खुद को जहर दे रहे हैं, आप खुद के लिए बुरा अनुभव पैदा कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए, क्योंकि आपका मन आपकी बात नहीं सुन रहा है. है ना? यह आपसे निर्देश नहीं ले रहा है. अगर यह आपसे निर्देश ले रहा होता, तो आप उसे खुश रहने को कहते, है ना? आप गुस्सा करने को नहीं कहते, लेकिन अभी जब आप शान्थ होना चाहते हैं, यह गुस्सा हो रहा है, क्योंकि यह आपसे निर्देश नहीं ले रहा है. तो अगर आपका मन आपसे निर्देश नहीं ले रहा है तो आपको इस पर थोड़ा और ध्यान देना होगा यह आपसे निर्देश क्यों नहीं ले रहा है अगर आप यह समझ लेते हैं तो आपको गुस्से से बचने के जरुरत नहीं है क्योंकि ऐसा नहीं है कि गुस्सा कहीं पर बैठा है और आकर आप पर सवार हो जाता है आप गुस्सा हो रहे हैं आप दुखी हो रहे हैं आप नाखुश हो रहे हैं आपके साथ ये चीज़ें मूल रूप से इसलिए हो रही है क्योंकि आपने अपने मन को काबू में रखने के लिए कुछ नहीं किया है यह सैयोग से हो रहा है बस सैयोग से अगर बाहरी हालाथ ठीक हैं तो आप भी ठीक हैं अगर बाहरी हालाथ खराब हैं तो आप भी खराब हैं इंसान के जीवन को ऐसा नहीं होना चाहिए. अगर मैं ठीक हूँ, तो मेरे आसपास भी सब कुछ ठीक हो जाता है. यही वास्तविक्ता होनी चाहिए. अभी अगर मेरे आसपास के हाला जिस भी तरह के हैं, मैं भी वैसा हो जाऊँआ. नहीं, नहीं. मानवचेत्ना को कर दो अगर कर दो कर दो कर दो कर दो